मॉर्निंग दोस्तों अभी हो रहा है मॉर्निंग पर टाइम और अभी बज़ रहे हैं पांच से समा पांच तो अभी मौसम सुबह सुबह देखे काफी अच्छा है काफी हवाच चल रही है तो लगते हैं काम में और पांच के जिसे मेरा रूटीन स्टार्ट हो चुका है और भी चलते हैं पड़ा पर्चो के जारू लगा लेते हूं क्योंकि सब्सक्राइब की जारू जो है के लगानी बहुत जरूरी होती है और इधर आप देख सकते हैं कि अच्छा पाधा खिला कि मैंने ब्रामजे में जहां में लगा लिया है और उधर से लेते हुए सिधे इधर कमरे में लगा लूँगी दोनों कमरे आगन किचन सारे में लगा लूँगी ऌह ब्रामजे से हैं में सुरूवाद करती हुए कि देखिती मिटी और तो तो इसेले कर लिए उसी वजह से थोड़ी मिट्टिया रहती है वाइसे तो घर साफी सुत्रा रहता है लिसा लेका लोँगी सब्सक्राइब . तो दोस्तों बच्चे चले गया ते स्कूल और चादर वगर मैंने अच्छे से सही करके पुरा पोच्छा घर में लगा लिया है तो मैं बिल्कु सुबर पोच्छा नहीं लगाया था इसलिए क्योंकि बच्छी रहते हैं गर में पुरा चलते रहते हैं तो पुरा जैसे कि पै चालू कर दिया है ताकि सुख जाए क्योंकि बाहर विडिल हवार नहीं चल ले अभी तो इच्छे देखे फूरा अच्छे से पोछा इस वाले में भी ठोलने लगा लिए और जैसे पोछा लगा खाली हो फिर उसके बाद आगे थी दूद देने के लिए तो इधर मैं दूद बाहर ऑफिर ले लूँगे तो मौर्णिम में दूद आ जाता तो कपuden में आर साथ है साथ मैं चला दूद बाहल होने के लिए और जब तक दूद वाय लोगा तब तक मैं चरी जा थी नहाने के लिए फिर उसके बाद पुझा पाट कर दोगा अधर नहा लिए था नहाने के बाद जो एक लड़ बाबो को मैंने जगा दिया है उन्हें पाले नहीं पिला दिया है फिर उसके बाद उनके लिए मैं ले आई अब तक लाला दूठ पीएंगे तक में कपले डाल देती फटा पट्चमों भी सूख जाएंगे और लाला भी अपना भूब लगा लेंगे काम पर तो यही रोज की नेली रूटीन रहती है गायद कभी दो पर छे सुरू होती है कभी थे सुबर से सुरू होती है हम लोगों की रूटीन तो मैने अदर मान्यूम से रूटीन अपना शेय खिया है हो और अभी देखे कितनी देज दूब हो चुकी है तो इधर कपड़े में डाल। खुर से भी सूछ जाती है। ज़क्ति हुआ अधर बड़ी बड़े कपड़े में डाल देती हूं तो चलिए फटाफट्चितों के कपड़े डाल देती हुँ। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल केども में इस्तनान कर रहे हूं है मातराने का श्सनान कराने के बाद फिर कीणा लट्डू बाबू का जो किस दनान कराऊंगी तो यहां दिखे प्रेमजे से मेरे तीनों लाला नहा रहे हैं तो गर्मी में जो ठंडे पानी से और जाडे में गरम पानी से ही नहलाना चाहिए जैसा मौसम हो वैसी सेवा करनी चाहिए अपने लाला के अब लगा जो किये अब लगा दर्शन कर देजिए राधे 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 तो फैमरी जैशीरी क्रिष्ना कैसे हैं आप सब लोग उमीद करते हैं अब सभी लोग अच्छे होंगे सवस्त होंगे मस्त होंगे मैं भी अच्छी हो और पुझा पार्ट मेरी हो चुकी है आप लोगोंने लालाक दाशन भी कर लिये हैं और सारा काम घर का अलमुष्ट हो चुका है कपड़े वगर असा मैंने डाल दिये धूप में जाड़ू पोच्छा सब कुछ हो गया बस नाश्ता करना है और धूप बहुत तेजगाई इतनी ज्यादा गर्मी हो रही है न किच्छन में बिल्कुल भी जाने कर नहीं मन हो रह है और धूप होने लगता है कि थोड़ा बारिश हो जाए तो किसी चीज में मतलब वह नहीं है कि क्या ही किया जाए तो बस नाश्ता करना बाकी है चलिए नाश्ता कर लेती हूं और मिलती हूं मैं आप से थोड़ी देर बाद तो दोस्तों यहां मैंने फ्रूट कट कर लिया है और मैं नाश्ता कर लूँगी और अकेले तो नाश्ता करना अच्छा लगता नहीं है पर क्या करूं मजबूरी है बच्छे रहते रहें बच्छे भी संदे संदे ही रहते हैं तो संदे को जो एके साथ में मुड़ों नाश्ता करते हैं और वैसे तो सारा दिन अकेले ही कर कि दूट में आ गया हूं किचेन में और नास्ता वास्ता मेरा हो चुका था और इथा देखिए दूप भी वाइल हो चुका था दूट में चड़ा के चलिया तो नहाने के लिए तो दूपर तक आ जाता है और इधर मैं देखिए पत्ते धोधी है रूई के पत्ते है तो आज इसकी ही सबजी में बनाऊंगी इसकी ही होता है ना इस बेसन को इस पर लपेट-लपेट के मौड-मौड के भाफ दे कर बनता है तो वही वाली बनाऊंगी सारी इसकी डंटे मैंने काट ले है तो मेरा दाल बन चुका है और यहां पत्तों को मैं इस तरीके से कर ले हूँ बेसन में लपेटकर अब मैं इसमें रखती हूँ इसमें देखे मैंने रख दिया है अच्छे से अब इसको ढब दूँगे 10-15 मिय मैं इसको हटाऊंगे यहां से दोस्ते देखिए बिल्कुल अच्छे से हो चुका यह और यह हो चुका था तो इसको अभी जो है अब यहां दाल भी मेरी बन के तियार हो गई है और मैंने चावल चड़ा रखा है यहां पर तो दोस्तों देखिए इसे मैंने फ्राइ कर लिया है और इधर जो कुछ ऐसे ही रखे हुए हैं साम को मैं इने फ्राइ करूंगी जब हस बेनाएंगे तब और इतना फ्राइ कर लिय है मैंने बहुत टेश्टी हो रहा है खाने में बिल्कुल क्रिप सी जैसे मतलब राइ हुए हैं दोस्तों देखिए पकोड़ियों को भी मैंने निकाल लिया है बिल्कुल बहुत अच्छे से हो चुकी है बिना ऑईल के दोस्तों जो है कि लंच पूरा बन चुका है बस बच्छों का मैं वेट कर रही हूं कि कब आज आए तो फिर उनको जो की पतलब लगाऊंगी ठाली अब देखिए रद्वाबु के भी कपड़े पूरे बहुत धेर सारे हैं तो कि कल गुरु आट था इसलिए कपड़े सब के जाधा होगे मेरे भी फिर दबाऊके भी आज इतने कपड़े शुथय चुके हैं जैसे टुपट्टय अगरे हलका होता है थो सब सुथयों तो यहां दिखें यहां सब रख दिया है और अग्ट मी बहुत हो रहे टो किचन कि काम करने के भाए इतना पसी ना यह ना तो डश가 है घुक्त मैं बताह कि वह मैं माजूंगे और अभी बदली सा टाइम हो रहा है कि बदली जैसा लग रहा है बिल्कुल दूप चली गए बदली जैसा लग रहा है और अभी मेरा पार्सल आने वाला है तो देखिए फोन आया था कि आदी और एक घंटा में मैं आऊंगा अजली आले भाईया फोन कि चलिए मिल्टी में अभी थोड़ी आपको देजवाद मेरे बच्चे भी आगें दीदी कहां कहां कि किसका बट्टे था किसका बट्टे था है तो यहां दोफ्त जोई की सबका लांच दो गया था लड़ी बाबू को भी मैंने लांच करा दिया था और अब उनका सिंगार यह कि मैंने उता गया है और अब उनको मेरे सुलाओंगे तो इसी तरह में रोजी उनको बट्लार करके ही सभी बच्चों को मैं सुलाती हूँ चाहे वो रात हो चाहे वो दिन हो तो पहले सभी बच्चों को हल्की हाथों से सहलाओंगी उनको अच्छे सक्यार करूंगी तो इसके बाद ही उनको को सुलाती हूँ तो चलिए लाला को तो उनके बेट पे जो है ना कॉरन की चादर विछा कर और तर मैं उने सुलाती हूं तो चलिए सुला लेते हैं लाला को और मैं। तो चलिए बीजर कम आने सुला लेते हैं गलो हमाज्या की चलिए माज्वाग का की चलिए सुलां टाक है आथी जुशला कमाने सुलाने सुला ले जाल टाने ? कि यहां दस्तों साम हो चुकी है और बच्चों को बैठा दिया पढ़ने के लिए यहां देखे क्या हाल कर दिया है बिस्तर के बाहर्च मैंने सारे कपड़े जो की उठा लिये हैं यहां रखा हुआ है तह लगाने के लिए तो अभी घड़ी में बज रहे हैं पांच और लाला का भी कपड़ा उठाना यहां से बहुड है सारे कपड़े इनके भी है तिनके बिकिने जो की फोल्ड करके रखने हैं सारे और अब इनके कपड़े जो किसी दिन प्रेस भी मुझे करने के कि कॉटन के कपड़े हैं तो आते हूं तो यहां मेरा पार्ज सब आचुकर है तो दोस्तों देखें लाला अपना बैठे हुए यहां पर यहां अपना लाला बैठे हुए है अब अभी भी जो कि बहुत ही तेज धूप चल रहा है और दोस्तों अभी जो कि मेरा पार्ज सल आ गया है और मैं भी आपको दिखाती हूं ओपन करके कहां मैं जो इस कमरे में चली जा रही हूं तो यह लोग बालकनी में चले जा रहे हैं जब तक मैं बैठी तो तक पढ़ाई होती है जहां मैं हटी दुर घटना घटी देखें बिस्तर का क्या हाल हुआ है यह लड़का यह पूरा का पूरा बंदर है बंदर मैं हट जा रही हूं यह बालकनी भाग जा रहा है पूरा यह चलिए मैं आपको दिखाती हूं कि क्या मैंने मंगवाया है क्या मैं आपको आपको दुए रहा हुआ है रहा है बंदर हो जाइव जाने का यह पूसदा रहा है बंदर का रहा है लोगे बने शेल्टेवर तो इसमें इस निकाल सकते हैं, अईसे डाल सकते हैं, क्योई भी चीज हो तो इस तरीके से लगा दिजी। इसमें आप मता फ्लावर भी रख सकते हैं , इस तरीके से भू मा भूमा कर कोई चीज यह सकते हैं तो मैं आपको दिखाती हूँ ऐसे हैं वैस्ट नहीं मुबाइल पकड़ी थी ना तो देखिए इस तरीके का है यह पूरा जैसे कि कोई चीज मेरा इसमें का था तो खराब हो चुका था तो तूर गया था तो इसलिए मैंने यह वाला ओडर किया हुआ था और यह क जो एक सीट कर सकते हैं आप तो यह बताईएगा कि कैसा लगा कमेंट में तो इसकी जरूरत थी मुझे मैंने मंगा लिया कम प्राइज में भी है और अच्छा भी है देखने में अच्छा भी लग रहा यह देखिए इसमें छोटे-छोटे जो है नब वह भी किये हुए है ज जो चलिए इसको किछन में रखते हैं और फिर लगते हैं किसी और काम में है जो जो अभी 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 अविलेवल था मेरे पास वह सारा मैंने यहां देखिए लगा दिया है आप देख सकते हैं यहांपर तो वीडियो काफी लंबी हो गई है दोस्तों चलिए इसी के साथ वीडियो का एंड करते मिलते हैं आप सब्सक्राइब नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए अपना ख्यार लखेगा अपने और अपनों का तक लिए राधे राधे